नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel kheti ki jankari में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गन्ने की बुआई करते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी उर्वरक का प्रयोग करना चाहिए, कौन सी कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाई चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास बने बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
किसान भाइयों, गन्ने की बेहतर पैदावार लेने के लिए आप अपने खेत की तैयारी मिट्टी पलटने वाले हल जैसे हैरो या कल्टीवेटर से अच्छी तरीके से जुताई करवा सकते हैं।
किसान भाइयों, उसके बाद आप अपने खेत में देसी खाद का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आपके पास देसी खाद नहीं है तो आप अपने मिल में संपर्क कर सकते हैं। मिल में पैंतीस रुपये क्विंटल के हिसाब से मई जो आप जानते हैं वह उपलब्ध हो जाती है। किसान भाई, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं, कुछ सालों से गन्ने में जो रोग है वह बहुत ज़्यादा लगने लगे हैं। इसके लिए आपको गन्ने की बुआई से पहले टाइकोडर्मा और पैथोगार्ड नामक एक पाउडर आता है, उसको किसान भाइयों आप 10 से 15 किलो खाद में मिलाकर एक एकड़ में आसानी से डाल सकते हैं। उसके बाद अपने खेत की जुताई कर सकते हैं। इससे किसान भाइयों जो फफूंदी जनित रोग होते हैं, सफ़ेद गिरार जैसे रोग होते हैं, जो आगे चलकर हमारी गन्ने की फसल को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हैं, इससे हमारे गन्ने की फसल कम उपज देती है। इसीलिए किसान भाइयों, आपको गन्ने की बुआई से पहले इसका प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। इसका प्रयोग आप पहले कर सकते हैं, उसके बाद अपने खेत की जुताई करवा सकते हैं। किसान भाइयों, गन्ने की बुआई करने से पहले आपको अपने गन्ने के चार से पाँच टुकड़े करके ही गन्ने को बोना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों अगर आप पूरा गन्ना बो देते हैं उसके बाद उसकी कटाई करते हैं तो इससे किसान भाइयों होता क्या है, जब आप उस पर बाकी या तबली से मारते हैं तो किसान भाइयों गन्ना कट नहीं पाता है। इससे किसान भाइयों जो गन्ने का संश्लेषण होता है वह अच्छे से नहीं होता है। किसान भाइयों, इससे यह भी होता है, अगर गन्ने में रोग लगता है तो चार से पाँच जो आपके गन्ने के पौधे होते हैं वह सब सूख जाते हैं। इसीलिए किसान भाइयों आपको गन्ने को काट कर बोना चाहिए, इससे अच्छा रिजल्ट मिलता है। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे गन्ने में कौन सी उर्वरक का प्रयोग करना चाहिए और उसके साथ कौन सी कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, अगर आप डीएपी का प्रयोग कर रहे हैं तो एक से डेढ़ बोरी एकड़ में, और अगर एनपीके का प्रयोग कर रहे हैं तो एक से दो बोरी एकड़ में डाल सकते हैं। किसान भाइयों, उसके साथ आप बायर कंपनी का रीजेंट का प्रयोग कर सकते हैं, जो किसान भाइयों हमें चार से पाँच केजी का एक पैक आता है, उसका किसान भाई आप एक एकड़ में प्रयोग कर सकते हैं।
आप इन उर्वरकों के साथ रीजेंट को अच्छी तरीके से मिला सकते हैं। किसान भाइयों, इसका प्रयोग हमारे किसान भाई काफ़ी सालों से करते आ रहे हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। जब हमारा पौधा जब हमारा पौधा जब हमारा पौधा दो से चार महीने का होता है तो उसमें जो रोग होते हैं वह नहीं लगते हैं। इससे हमारा पौधा तीव्र गति से वृद्धि करता है। इससे गन्ना मोटा एवं लंबा होता है। इससे किसान भाइयों स्वाभाविक ही आपकी गन्ने की पैदावार बढ़ जाती है। किसान भाइयों, आपको रीजेंट को इन उर्वरकों के साथ मिलाकर कूड़ में डाल देना चाहिए। किसान भाइयों, आशा करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।